कि 10 साल पहले भारत की राजनीति में उदासीनता थी। 10 साल पहले भारत की राजनीति में साधारण मानव, साधारण मनुष्य, साधारण व्यक्ति यह मान चुका था कि कुछ नहीं बदलने वाला है। यह मान चुका था कि हम पीछे रहने वाले लोग हैं। यह मान चुका था कि हमें पीछे ही रहना हमारी किस्मत में लिखा है, कुछ नहीं बदलेगा। यह साधारण मनुष्य की 10 साल पहले की राजनीतिक सोच हुआ करती थी। लेकिन 10 साल के अथक प्रयास के बाद, मोदी जी की कड़ी मेहनत के कारण, उनकी दूरदृष्टि के कारण, उनके देश के प्रति समर्पण के कारण, उनके नेतृत्व क्षमता के कारण आज साधारण मनुष्य ये बोलने लगा है कि भारत विकसित भारत के संकल्प को पूरा करके रहेगा, इस संकल्प के साथ चल पड़ा है। ये आज बदलती तस्वीर हमको देखने को मिलती है। दूसरी, हमें देखने को मिलता है कि कांग्रेस के जमाने में फूट डालो राज करो, धर्म के नाम पर राजनीति करो, जाति के नाम पर राजनीति करो, इलाके के नाम पर राजनीति करो, पहाड़ और मैदान के फर्क को करके राजनीति करो, जाति को जाति से लड़ाई करके राजनीति करो और वोट बैंक की राजनीति तुष्टिकरण करो, तुष्टिकरण, वोट बैंक की राजनीति करो, धर्म को धर्म से लड़ाओ, जाति को जाति से लड़ाओ। और अब तो सैम पित्रोदा ने तो भारत देश के लोगों को चमड़ी के आधार पर भी विभाजित करने की योजना बना ली। ऐसे में मोदी जी ने एक ही नारे से राजनीति की संस्कृति बदल डाली, परिभाषा बदल डाली, चाल चलन बदल डाला, तौर तरीका बदल डाला, और वो था विकासवाद की राजनीति, विकासवाद की राजनीति, विकासवाद की राजनीति। कोई धर्म नहीं, कोई जाति नहीं, सब बराबर। और मंत्र क्या दिया? सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास।
कमल का बटन दबाएं, भाजपा को जिताएं।